नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो gd commerce और आप सभी को पता ही है कि kurukshetrauniversity ने रोल नंबर जो है जारी कर दिए हैं, लेकिन काफ़ी स्टूडेंट के रोल नंबर नहीं आए हैं, उनको परेशानी हो रही है, मानसिक दबाव बढ़ रहा है कि हमारे रोल नंबर जो है अभी तक नहीं आए। दो दिन से हम ट्राई कर रहे हैं वेबसाइट पर, लेकिन हमारा रोल नंबर लिस्ट में नहीं आया, हमारा नाम नहीं आया। तो ऐसे में जो 10 तारीख से एग्ज़ाम होने हैं तो हम कैसे एग्ज़ाम देंगे, तो छात्रों को बहुत ही परेशानी हो रही है। तो इससे रिलेटेड एक न्यूज़ कटिंग छपी है आज अमर उजाला में, मैं आपको वो पूरी की पूरी न्यूज़ पढ़ के सुना देता हूँ। एक बार इसमें क्या लिखा है, विद्यार्थियों को ना मिल रहे हैं रोल नंबर और ना ही कोई सुझाव। केयू में यूजी के परीक्षाएँ जो है वो कल से हैं और ऐसे में जो छात्र संगठन है वो गुस्से में आ गए और उन्होंने नारेबाजी की, तब जो है जाकर पब्लिक डीलिंग जो है वो शुरू हुई है। और अब kurukshetrauniversity में पब्लिक डीलिंग शुरू हो चुकी है, तो जिनके रोल नंबर नहीं आए वो यहाँ से भी लेकर आ सकते हैं, लेकिन आप वेट कर लीजिए क्योंकि साइट पर डाल रहे हैं रोल नंबर, आज आपका रोल नंबर ज़रूर आ जाएगा। जिनका नहीं आता तो वो आप जा सकते हो, देख लीजिएगा। और यहाँ पर लिखा है कि कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के यूजी और पीजी की घर बैठकर ऑफलाइन और ऑनलाइन परीक्षा लेने के फैसले से जितने छात्र खुश थे वहीं अब नाराज़ हो रहे हैं उससे ज़्यादा, क्योंकि उनके रोल नंबर नहीं डाउनलोड हो रहे। और इस पर केयू के प्रवक्ता की क्या प्रतिक्रिया रही वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, तो आप वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एक बार और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जिनके रोल नंबर नहीं आए। और यहाँ पर लिखा है कि क्योंकि कल से स्नातक के एग्ज़ाम जो है होने जा रहे हैं, आपको पता ही है कल से परीक्षा होने जा रही है, और विश्वविद्यालय प्रशासन रेगुलर और reappear वाले विद्यार्थियों के पास रोल नंबर भेजने में नाकाम रहा है क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट के रोल नंबर नहीं आए। ऐसी स्थिति में विद्यार्थियों के जहन में सवाल उठ रहे हैं कि उनकी समस्या का विश्वविद्यालय प्रशासन की ओर से कोई समाधान नहीं निकाला जा रहा है। ऐसे में विद्यार्थी करे तो क्या करे। विश्वविद्यालय प्रशासन ने रोल नंबर को डाउनलोड करने के लिए online paper dot K U K dot A C dot in ये वेबसाइट दी है, इस पर आप अपने रोल नंबर जो है डाउनलोड कर सकते हो और इसी से आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो भी डाउनलोड होगा। और जिनके रोल नंबर डाउनलोड नहीं हो रहे उनके लिए उन्होंने एक ईमेल आईडी दी है, ये roll number inquiry at the rate K U K dot A C dot in. लेकिन इस ईमेल आईडी पर स्टूडेंट अपने ईमेल कर रहे हैं लेकिन उनकी कोई प्रतिक्रिया वापस नहीं आ रही है, तो ये ईमेल आईडी भी एक नाम की ईमेल आईडी है। ऐसे में छात्रों ने कहा कि कोई भी जो हेल्पलाइन नंबर है वो जारी नहीं किया गया है, इस ईमेल आईडी से छात्रों को कोई भी प्रतिक्रिया नहीं मिल रही है। छात्र जो है दो दिन से इस पर मेल किए जा रहे हैं लेकिन अभी तक कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई। तो ऐसे में छात्रों ने अमर उजाला के साथ समस्या स-, को साझा किया और उन्होंने कहा कि हमारे रोल नंबर जो है वेबसाइट पर नहीं आए। तो छात्रों ने अपनी समस्या सुनाई अमर उजाला को और फिर उन्होंने ये न्यूज कटिंग प्रिंट की है। और उसके बाद जो के प्रशासन है, उन्होंने कहा कि हम पब्लिक डीलिंग जो है स्टार्ट नहीं कर सकते क्योंकि कोविड नाइन्टीन के चलते पब्लिक डीलिंग जो है बंद की गई है। तो छात्रों ने रोष जताया, गुस्सा जताया और उन्होंने के प्रशासन के खिलाफ जो है नारेबाजी की और थर्ड गेट पर जाकर जो है उन्होंने नारेबाजी की। तो ऐसे में जो थर्ड गेट चौकी प्रभारी ने जो है वहाँ पर छात्रों का गुस्सा शांत कराया और उन्होंने आश्वासन दिया कि पब्लिक डीलिंग जो है शुरू की जाएगी, जिसके बाद जितने भी छात्र नेता थे वहाँ पर मौजूद वो शांत हुए और उन्होंने प्रदर्शन जो है अपना समाप्त किया और पब्लिक डीलिंग जो है स्टार्ट हो चुकी है kurukshetrauniversity में। तो जिन भी स्टूडेंट के रोल नंबर नहीं आए तो वो वहाँ से डायरेक्ट लेकर आ सकते हो, लेकिन आप एक वेट कर लीजिए क्योंकि आपके जो रोल नंबर हैं वो डाल रहे हैं यूनिवर्सिटी वाले, तो आप एक बार वेट कर लीजिए, एक बार चेक कर लीजिए। अगर नहीं आता तो आप kurukshetrauniversity में जाकर अपने रोल नंबर जो है निकलवा सकते हो। और साथ ही साथ यहाँ पर लिखा है कि सरकार के आदेश अनुसार 10 सितंबर से यूजी व 15 सितंबर से पीजी के जो एग्ज़ाम है वो होने जा रहे हैं। तो बताया गया है कि इन परीक्षाओं ने हरियाणा सहित विभिन्न क्षेत्रों के करीब सवा लाख विद्यार्थी जो हैं ऑनलाइन और ऑफलाइन एग्ज़ाम देंगे। प्रशासन ने इन परीक्षाओं संबंधी पूरी तैयारियां करने का भी जो है दावा किया है, लेकिन विद्यार्थियों को रोल नंबर हासिल करने में जो है भटकना पड़ रहा है, उनके रोल नंबर नहीं आ रहे हैं वेबसाइट पर। तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप यूनिवर्सिटी में भी जा सकते हो और आप थोड़ा वेट कर लीजिए, आज आपके रोल नंबर ज़रूर आ जाएंगे जिनके भी रोल नंबर नहीं आए। और साथ ही साथ यहाँ पर बच्चों ने अपने जो है समस्याएं लिखी हैं कि हम रोल नंबर के लिए kurukshetrauniversity आना पड़ रहा है। कोई कह रहा है कि हमारे रोल नंबर नहीं आ रहे हैं, हम दो दिन से चेक कर रहे हैं। कोई कह रहा है कि हमारी ईमेल आईडी हमने भेजी थी जो उस पर शिकायत शिकायत की थी, उसका कोई रिप्लाई नहीं आ रहा। तो ऐसे में जो के यू प्रवक्ता है उन्होंने क्या कहा वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। एक बार इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। के यू प्रवक्ता ने कहा कि के यू प्रशासन है जो वो अभी तैयारियां कर रहा है जिससे कि स्टूडेंट की जो समस्या है वो हल की जा सके। तो मैं आपको वो दिखा देता हूँ के यू प्रवक्ता ने क्या कहा। ये उन्होंने कहा कि के यू प्रशासन जो है व्यवस्था कर रहा है। के यू प्रवक्ता दीपक राय का कहना है कि परीक्षा शाखा की ओर से यो जो विश्वविद्यालय की वेबसाइट है उस पर रोल नंबर अपलोड किए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि जो विद्यार्थी रेगुलर स्टडी कर रहे हैं, जो रेगुलर हैं, वो अपने कॉलेज से, अपने विभाग से संपर्क कर सकता है, वहाँ से उसको रोल नंबर मिल जाएगा। लेकिन जो अदर स्टूडेंट है, पास आउट स्टूडेंट है, reappear स्टूडेंट है, डिस्टेंस के स्टूडेंट हैं, उनको फीडबैक नहीं मिल रही है, जो उन्होंने उनके रोल नंबर नहीं आ रहे हैं और जो ईमेल आईडी दी है वहाँ पर ईमेल कर रहे हैं उसका रिप्लाई नहीं आ रहा है। तो उन्होंने कहा कि हम जो स्टूडेंट है उसकी समस्या का समाधान करने के लिए लगे हुए हैं, इसलिए हम उसका रिप्लाई नहीं कर पा रहे हैं। और हेल्पलाइन नंबर जारी करने के लिए उन्होंने कहा कि हम इसके लिए के प्रशासन जो है बात करेंगे, तब आपको जो है हेल्पलाइन नंबर जो है जारी कर दिया जाएगा। लेकिन कल से तो एग्ज़ाम है तो कैसे हेल्पलाइन नंबर क्या काम करेगा? तो मैं आपको बता दूं कि आप आज देख लीजिए आपका रोल नंबर आता है या नहीं थोड़ी देर तक। अगर नहीं आता तो आपको के kurukshetrauniversity में जाना पड़ेगा और पब्लिक डीलिंग शुरू हो चुकी है, वहाँ से आप अपना रोल नंबर लेके आ जाइए, क्योंकि आपको वेट नहीं करनी चाहिए, आपका साल ख़राब हो सकता है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और जल्दी से जल्दी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और एक बार इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पर हर एक सूचना मिलती रहेगी। तो जो भी स्टूडेंट इस चैनल को देख रहा है, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लीजिए, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद, जय हिंद।